हरियाणा से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए घंटी बजाएं और सब्सक्राइब करें S T V Haryana news, सच के साथ खबरें बेबाक।
और चलिए अब रुख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। आतंकी मुठभेड़ में शहीद संदीप का अंतिम संस्कार आज किया जाना है। महम में उनका पैतृक गांव बलम्बा में अंतिम संस्कार होगा। शहीद के अंतिम दर्शन करने के लिए पूरा गांव एकत्रित हुआ है और बेहद दर्दनाक पल होता है ये जब किसी गांव का बेटा शहीद होता है, क्योंकि एक तरफ वो गौरवान्वित महसूस करते हैं कि उनके बेटे ने देश के लिए अपनी जान दी, लेकिन अपने बेटे को खोने का जो दर्द होता है वो परिजन और उस गांव के लोग ही जानते हैं। हरियाणा के एक और बेटे ने देश के लिए अपनी जान को न्यौछावर कर दिया। आतंकी मुठभेड़ में शहीद हुए संदीप का आज अंतिम संस्कार पैतृक गांव बलम्बा में होगा। उनके अंतिम दर्शन के लिए पूरा गांव एकत्रित हो गया है, एकजुट हो गया है। थोड़ी देर में ही शहीद की अंतिम यात्रा गांव बलम्बा पहुंचेगी। जब कोई जवान शहीद होता है तो एक तरफ देश को गर्व होता है, लेकिन एक जवान को खोने का नुकसान कभी भर नहीं सकता है। जवान अपनी जान को न्यौछावर कर देते हैं देश के लिए, बिना अपने परिवार के बारे में सोचे। देश के लिए जीते हैं, देश के लिए मरते हैं और पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ आज एक और जवान को अंतिम विदाई दी जाएगी। शहीद संदीप, हरियाणा के एक और बेटे ने देश के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी है। पैतृक गांव बलम्बा में शहीद हुए संदीप का अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनके अंतिम दर्शन के लिए पूरा गांव एकत्रित हो गया है और देखिए ये उनके गांव की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता जैन मोहम्मद जुड़ गए हैं। जैन, बेहद नाजुक पल होता है ये जब एक गांव अपना बेटा खोता है, हालांकि उतना ही गौरवान्वित महसूस करते हैं कि देश के लिए शहीद हुए हैं। फिलहाल आपसे जानना चाहूंगी कि शहीद की बॉडी कब तक पहुंचेगी और अंतिम संस्कार को लेकर क्या कुछ कार्यक्रम।
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो शहीद हुए थे संदीप गांव बलम्बा के, तो उनकी शहीद की जो डेड बॉडी है वो खरकड़ा गांव के आसपास पहुंच चुकी है और यहां से पंद्रह से बीस मिनट का रास्ता है। तो अंतिम संस्कार के लिए जो पूरा गांव, पूरा महम इलाका यहां पर इकट्ठा हुआ है और जो स्कूली बच्चे हैं वे वंदे मातरम और शहीद संदीप अमर रहे के नारे लगाकर अपना दुख प्रकट कर रहे हैं और शोक प्रकट कर रहे हैं।
जी बिल्कुल जैन, उस परिवार के लिए ये बेहद दर्दनाक पल होता है। भले ही वो परिवार बेहद गौरव महसूस करता है कि उनका बेटा देश के लिए शहीद हो गया, लेकिन बेहद दर्द भरा पल, बेहद नाजुक पल ये होता है जब कोई बेटा जाता है देश के लिए अपनी जान देता है। शहीद संदीप के अगर परिजनों की बात की जाए तो क्या उनसे बातचीत आपकी हुई, क्या कुछ कहा उन्होंने?
देखिए, हमने संदीप की जो पत्नी थी उनसे बातचीत की तो उन्होंने अपना रोते हुए गहरा दुख प्रकट किया कि मेरे पति ने जो शहादत दी है देश के लिए, मैं चाहती हूँ कि मैं जब भी बार किसी की पत्नी बनूं तो संदीप की घरवाली बन के ही मैं संदीप की पत्नी बनना पसंद करूंगी। और आज मैं घर में सबसे छोटी थी, उन्होंने शहादत दे के मुझे घर में बड़ा कर दिया, बड़ा रूप दे दिया मेरे को।
चलिए बिल्कुल, शहीद की पत्नी की ये सब बातें वाकई महसूस कराती हैं कि जितने स्ट्रॉन्ग जवान होते हैं उनका परिवार भी उतना ही स्ट्रॉन्ग होता है। बहुत बहुत शुक्रिया जैन आपका तमाम जानकारी के लिए। तो आज शहीद के अंतिम दर्शन के लिए पूरा गांव एकत्रित हो चुका है और उनके पैतृक गांव में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।